आज हम बनाएंगे कुनाफा ये बहुत ही फेमस अरबिक स्वीट है आज मैं आपको इसकी बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी देने जा रही हूँ इसके लिए सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे चाशनी बनाने के लिए हम एक कप पानी लेंगे पानी हम एक सॉस पैल में ड तक हम इसे पकाईंगे अब हम इसमें गुलाब का पानी शामिल करेंगे जिसे गुलाब के गुलाब भी कहते। एक टेबल स्पून हम इसमें शामिल करेंगे है अब हम इससे अच्छे से उबालनेगे तक्रीबशा है 5-6 मिनट लगते हैं छे उबालने में और इसे गाड़ा करेंगे इसकी तिक भीना भी ना ओ यह हैं जासुका बहुआदा पत्ला भीना हूँ और बहुत भी ज्यादां भी ना हो जैसे के शहएद की कॉंसिस्टेंसी होती है तो वैसे भी नहीं होने चाहिए यह आप देख सकती है इस तरह के कॉंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए अब हम चूला बंद कर देंगे और इसमें आधा टीस्पून हम लेमन जूस शामिल करके इसे साइट पर रखेंगे यह कुनाफा डॉर है यह आप देख सकती है मिडल इस्टिंग कंट्रीज में यह बहुत ही इजीली मिल जाता है यह 500 ग्रैम्स का एक पैकेट है जिसका मैं आधा यूस करूंगी तक्रीबन तो 50 ग्रैम्स में यहाँ पे कुनाफा डॉर कर यूस करूंगी कुनाफा डॉर मिडल इस्टिंग कंट्रीज में बहुत इजीली मिल जाता है लेकिन मुम्किन है कि यह पाकिस्तान में या फिर इंडिया में ना मिले और जो कि यूर्पेन कंट्रीज होती है शायद वहाँ भी ना मिले तो मैं आपको इसका एक दूसरा आप्शन दूँगी इसके लावा आप फैनी सिवया जिससे फैनी सिवया भी कोई कहता है और या फिर फैनी सिवया जो कि लोकली एजियन स्टोर में असानी से मिल जाता है पाकिसान और इंडिया में बेक्रीज पर भी मिल जाता है तो आप वो भी 250 ग्राम यूज़ कर सकती है यह मैं यहाँ पे आपको पिचर दिखा रही हूँ जो कि मैंने गूगल से डाउनलोड किया है ताके आपको मैं समझा सकूं यह भी आप यूज़ कर सकती है यह फैनी सिवया भी आप इसकी जगह यूज़ कर सकती है जो कि कोक्ट होती है और इडि इस तरह करके हम इसे श्रट करेंगे बॉल मे दालेंगे चैन टालेंगे ऩा कि मद आ फर किचन की मदशियो कर लें चोटा कर लें ऐधों कि मदा से अब कर सकती हैं कि में से रखन कि आपकर सकती है इसस intercept हम इसे चोटा चोटा कर लेंगे इसे निточ ओलमभim हमने यहां पर चोटा चोटा करके इस तरह करके रख लिया है अब हम इसमें पिगला हुआ मक्षन करेंगे पिगला हुआ मक्षन हम इसमें तक्रीबर 165 ग्राम्म एक पूरा जो स्टिक होता है वह और साथ में उसका आधा वाला वर अधा यहां पर यूज रही हूं और वन टेबल स्पून के करीब मैं इसमें मक्षन लगा रही हूँ, इसके उपर ब्रश की मदद से या हाथ की मदद से स्थार करके आप पहला के लगा लें पिगलावा मक्षन है एजी ली लग जाता है, थोड़ा समय यहाँ पे इसमें कलर यूज़ करें हूँ कलर यह ऑप्शनल है अगर आप यूज़ करना चाहती है तो आप यूज़ कर लें, थोड़ा समय और इज फूट कलर यहाँ पे यूज़ करूँगी और इसके बाद जो हमने डो बना के रखा हुआ था, तो इस तरह करके हम इसे प्रस करते हुए लगाते जाएंगे, उसमें से आधा डो हम लेंगे, आधा डो हम इस तरह लगाएंगे और इच्छे से चमच की मदद से या हाथ की मदद से इसे प्रस करते जाएंगे, साइट स आप रिकॉर्टर चीज भी ले सकती है, मौजरेला चीज भी ले सकती है, या फिर जो कि अरबिक चीज होती है, अकावी चीज जिसे कहते हैं, आप भी ले सकती है, लेकिन एक बात का ख्याल रखिए कि अनसाल्टेड हो, या फिर स्वीट चीज हो, क्योंकि अगर आप इसमें स का के रख लें ताकि जो इसका साल्ट वगरा हो यह अच्छे से निकल जाए तो यह रिकोटा चीज में यूज करूंगी अनसाल्टेड है यह तक्रीबन 200 ग्राम में यूज करूंगी साथ ही मैं इसमें ठीट क्रीम यूज कर रही हूँ अगर यह अवैलबल ना हो तो आप इसकी जगा खोया भी यूज कर सकती हैं खोया बनाने का तरीका मैं आपको अड़ी दे चुकी हूँ दोनों चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स कर लेने के बाद इसकी स्ट और अब हम इसके उपर जो बागी का मिक्स्टर रह गया था वो हम इसके उपर लगाएंगे इससरा करके साइडों से साइड से और उपर से हम इसे कवर कर लेंगे साइड से भी हमने से कवर कर लिया है उपर से भी कवर कर लिया है और इस तरह करके एक वड़न स्पून करेंगे अब graph करेंगे दो से तीन मिनट्प होने में यह बहुत ही ब्राउन यह हो जाता है जट पत cockpit दीयार हो जाता है थोड़ा साफ इसे साइब्साइब से उठाके देख लें साइब से उठा करके देख लीए आप पर अगर आप इसकेности करें कि यह brown होना शुरू हो गए हैं तो आप हम इसे flip करेंगे यानि हम इसे पलट देंगे इस तरह कोई plate रखें इसके उपर कोई सीधा plate रखें इसके उपर और इसे एकदम से flip करें यानि कि turn कर दें जो frying pan है इसे हम फिर से वन टेबल स्पून मक्षन के साथ इस तरह करके grease करेंगे और जो plate में हमने कुनाफा टर्न किया था वह हम इसमें add करेंगे side से हम इस तरह करके इसे फिर से shape दे दे और इसे हम medium heat पर cook करेंगे 3-4 मिनिट मेक्सिमम लगते हैं इसे cook होने में अब हम flame off कर देंगे और जो हमने mixer बनाए था शीरा जो हमने बनाए था वह हम इसके उपर डालेंगे अब हम इसे गरम गरम plate में निकालेंगे इस तरह करके हमने इसे सारे कसारा इस तरह अराम से हित्याद से plate में निकाल लेना है और अब हम इसे chop की हुए पिस्ते से garnish करेंगे chop की हुए पिस्ते इसके उपर अच्छे से हमने लगा लेने हैं यहाँ पर मैं आपको cut करके दिखा रही हूँ यह आप देख सकती हैं बहुत ही जबरदस्त बहुत ही crunchy और अंदर से बहुत ही creamy और delicious हमारा कुनाफा त्यार है कुछ बाते मैंने आपको बताई हैं और variations भी दी हैं तो आप अपनी मर्जी से जो भी चीज़े available हो तो आप उससे बना कर देखिए बहुत ही delicious बहुत ही जबरदस यह कुनाफा त्यार होगा यह आप देख सकती है इसके filling और इसके जो उपर का crust है बहुत ही crispy बना है और अंदर इसके filling बहुत ही जबरदस बनेगी तो उमीद है आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छे लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे ज़रूर अपने सचेशन दीजिएगा comment box में थैंक्यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफिज